हेलो स्टुडियों कल अपने प्रकाश का अपॉर्तनांग कर चुके थे उसको अपने अच्छे से डिस्कस किया था प्रकाश के अपॉर्तनांग को कि क्या होता है सनल के नेम के अकॉर्डिंग वेव थ्योरी के अकॉर्डिंग प्रकाश का अपॉर्तनांग क्या होता ठीक है त यह स्नैल के निम के अकॉर्डिंग था ठीक है इसके बाद दूसरा जो फॉर्मला इसका पड़ा था आपने वो क्या था V1 अपॉन में V2 ठीक है फर्स्ट मीडियम में अप्टिकल रे की वेलोस्टी जो है वो कितनी थी V1 सैकेंड मीडियम में कितनी होगी चैंज होकर एगे V2 ठीक है पहले माद्यम में परकास के वेल और दूसरे माद्यम परकास के वेल का अनुपात क्या कहलाता है अपॉर्तना कहलाता हूँ ठीक है एक फॉर्मला आपने ही यह पढ़ा अब मालनों अगर फर्स्ट मीडियम जो है अगर first medium निर्वात है, first medium क्या है? निर्वात या vacuum है, तो निर्वात में प्रकाश का weight कितना होता है? C होता है, V1 is equal to C, ठीक है? या C कितना होता है? 3 into 10 की power 8 meter per second, ठीक है? तो यह अपनलों discuss कर चुके थे, अगर इसके according लिखना थे होता है, mu12 c upon में क्या हो जाएगा? V हो जाएगा, या V2 को V मान सकते हैं, ठीक है? यह formula हो जाएगा, इसके बाद तीसरा formula और पढ़ा था अपनों को तो ने, कि mu12 is equal to lambda 1 by lambda 2, एक formula यह discuss किया, ठीक है? जोगी इन formula पर बेस अपने कुछ एक numerical distance करेंगे याज, अब और तुनांगे, ठीक है? इसलिए formula बता रहा हूँ, तो पहल, थर्ड formula क्या था? lambda 1 upon में lambda 2, first medium में इसकी wavelength कितनी थी lambda 1, second में कितनी होगी? lambda 2, तो formula क्या हो गया? परवर्ती है, किसी प्रकाश एक इनको जितना ज़्यादा हो band करेगा, उतना ही ज़्यादा उसका क्या होगा? अपोर्तनाक होगा, जितना कम band करेगा, उतना ही कम क्या होगा? उसका अपोर्तनाक होगा, ठीक है? तो इसमें कुछ एक चीजी अपने डिस्कस कर लेते हैं मोडने या बैंड करने की प्रवर्ती बैंड करने की क्या थी ये प्रवर्ती थी कि प्रकाश येकिन को जितना ज्यादा मोडा जाएगा जितना ज्यादा अपने क्या करेंगे बैंड करेंगे जितना ज्यादा bend होगी उतना ही ज्यादा क्या होगा इसका mu होगा, उतना ही ज्यादा अपवर्तनाग होगा जितना कम bend होगी उतना ही कम क्या होगा इसका अपवर्तनाग होगा ठीक है, इस point को आपको ध्यान में रखना है next बात एक और temperature पर देखा था आपने यह अपवर्तनाग depend करता है कि जितना ज्यादा temperature होगा जितना ज्यादा temperature होगा उतना ही कम क्या होगा refractive index हो ठीक है यह आपको कि जितना कम अपवर्तनाग तेंपरेचर होगा उतना ही ज्यादा क्या होगा अपवर्तनाग को आपको ध्यान में रखने हैं इसके लावा एक चीज़ और ध्यान में रखने ही आपको वो क्या कि कि किसी भी मीडियम का जितनी ज्यादा डैंस्टी होगी जितना ज्यादा उसका गनत्व होगा जितना ज्यादा गनत्व होगा उतना ही ज्यादा उसका क्या होगा आप वर्तना होगा ठीक है यानि जितनी ज्यादा सगंता होगी माद्यम के अणों के जितनी ज्यादा सगंता होगी या करणों के जितनी ज्यादा सगंता होगी उतना ही ज्यादा उसका क्या होगा रिफ्रेक्टिव इंडेक्स होगा ठीक है और जितना कम सगंता होगा उतना ही कम क्या होगा इसका refractive index को ठीक ही? ये कुछ एक concept है जो आपको refractive index के बारे में आपको पता होना है R.I. के बारे पहला तो ये स्नेल के नियम के according ये नीक, formula दा sign आही पॉन में sign आप और दूसरा V1 पॉन में V2 या C पॉन में V6 अगर निर्वाद से जा रही दो और या फिर Lambda 1 पॉन में Lambda 2 ठीक है? और दूसरी तीन बातें ये आपको ध्यान में रखनी है अपॉर्तनां के बारे में कि अपॉर्तनां क्या है? किसी परकाश ये किन को मोडने की प्रवर्ति है कोई माद्यम किसी परकाश ये किन को जितना जादा मोडेगा उतना ही जादा उसका क्या होगा? Refractive Index होगा जितना कम band करेगा उतना ही क्या होगा? कम होगा ठीक है? देखो जैसे सगन माद्यम है उससे क्या होती? जादा band होती है विलम की और तो उसका अपुर्तनांग क्या होता है? सगन माद्यम का जादा होता है विलम माद्यम में अभी लम से दूर अट जाती है कम band होती है तो उसका क्या होता होता है? उतना ही कम अपुर्तनांग होता है तीसरा Temperature का ठीक है? Temperature का Effect टेंपरेचर जितना ज्यादा होगा, और तो मू उतना ही क्या होगा? कम होगा, ठीक, अपर्तना उतना ही क्या होगा? कम होगा, और टेंपरेचर जितना कम होगा, मू उतना ही ज्यादा हो, टीसरी बात गन्नत्तव की आपको ध्यान में रखने हैं, डैंस की, गन्नत्तव तो ज तो यह आपको formula और यह तीन concept द्यान में रखने है रिफ्रेक्टिव इंडेक्स के बार आपने कुछ एक numerical कर रहे हैं जो आपकी बुक में examples दियो हैं कोश्म दियो हैं उनको discuss करते हैं पूर्तनांग के बार ठीक है तो यह formula आप लोग नोट कर लोगे स्क्रीन शॉट ले लोगे देखो यह आप लोग शॉट में ध्यान रख सकते हो एरो लगा कर गए बढ़ रहा है तो यह भी बढ़ रहा है यह कम हो रहा तो यह भी कम ठीक है बिटा देशा अब आप लोग कोश्म देखोए देखो फर्स्ट जो कॉश्शन है वो क्या है इसमें आपको तीन माद्यम दे रखे है पहला दूसरा तीसरा ठीक है इसमें क्या पहले माद्यम से परकाश ये हickyन सपर आप्तित होती है ठीक है इसके बाद अब इलंब के साथ ये R1 एंगल बनाती है फिर तीसरे माद्यम जो इस माद्यम की LAST surface है उस पर ये आप्तित होती है तो उससे कितना एंगल बनाती है R2 विलम के साथ और फिर ये 30 मादम में जाती है तो विलम से क्या हो जाती है दूर अट जाती है तो आपको क्या करना है मादिमों के बारे में बताना है यानि कि मादिमों के बारे में आप क्या कह सकते हो कि N1, N2, N3 क्या है, कौन ज़्यादा है और कौन कम है इसके बारे में डिस्कस करना आप कि N1 ज़्यादा है, N2 ज़्यादा है, N3 ज़्यादा है, कौन ज़्यादा है, कौन कम है या कौन सगन है, कौन भिरल है ठीक है, तो यहाँ आप लोग देखो यह जो प्रकास शेकीन थी N1 से जैसे N2 में गी तो यह अभिलम की और क्या होगी बैंड होगी यानि कि अभिलम की और ज्यादा जुक गे लेको जितना ज्यादा प्रकास शेकीन जुकेगी उतना ही ज्यादा क्या होगा अपोरतनाक होगा, अभी आपको बताया तो इसका मतलब जो N2 है जो अपना N2 है वो बड़ा होगा किसे N1 से क्योंगी पहले ये बड़ा एंगल बड़ा है और ये बड़ा क्या है, छोटा है ठीक है, इसका अंड ज्यादा ज्यादा बेंड होगी, ज्यादा बेंड होगी तो इसका मतलब क्या होगा, N2 क्या होगा बड़ा हो, ठीक है इसके बाद इसके साथ इसने R2 एंगल बड़ा है ठीक है और बाद बेसके साथ ये R3 माग लो आप इसके साथ कितना एंगल बड़ाया R3 मों नाया देखो आफ़तितक जो भी मादयम में आपके पास प्रकाश शीकिंट है उसका एंगल देखलो आप लो एंगल बड़ा छोटा तो उससे आप समझ सकते हो कि प्रकाश शीकिंट कितनी जादा बैंड होगी जितनी ज़्यादा band होगी उतना ही माद्यम क्या होगा? सगन होगा अब देखो N1 क्या है? N1 medium का N3 से comparison करोगा और यहां से देखो N2 का N3 से करके देखो कि N2 में यह angle थोड़ा था इसके बाद में यह abilum से दूर अटगी यह angle क्या होगया? बड़ी है ठीक है? यानि के abilum से क्या होगी? दूर होगी band कम होगी ठीक है? abilum की और abilum की और जितना band होगी उतना माद्यम सगन होगा तो abilum से क्या होगी? दूर होगी इसका मतलब क्या हुआ? कि N3 जो है वो N2 से क्या है? विरल है इसका मतलब N2 क्या है? N3 से बड़ा क्या है? N3 से बड़ा इसके बाद पहले और इसमें तीसरे में relation देखो आप पहले और तीसरे में relation क्या है? पहले medium में जो optical rate थी आई एंगल बना रही थी ठीक है? और third में R3 बना रही है अब आप देखो I बड़ा है या R3 बड़ा? I बड़ा है या R3 बड़ा? देखो R3 जो है वो एंगल क्या है? अब बिलम से दूर हटी है ठीक है? जुकी नहीं है बेंड नहीं हुई है बिलम की ओर ये क्या है? कम है यानि कि एंगल जो I है और वो क्या है? छोटा है एंगल र से र 3 से क्या दोगा किसे? र 3 से क्या है? छोटा है छोटा है तो इसका मतलो क्या होगा? जो N1 है वो क्या होगा? बड़ा होगा N3 से N1 है वो बड़ा होगा N3 से क्योंकि ये कम जुका होगा है ज्यादा जुका हो और यह क्या है कम जुका हो अब लम क्यों अब लम से दूर होगी अब लम की और जुकेगी तो उतनी बैंड मानेगे अपने ठीक है और यहां देखोगे आप जो एंगल आई है वो आर 3 से क्या है छोटा है ठीक है तो इसका मतलो क्या होगा कि N3 जो है वो क् 2 इसको दे दो और 3 इसको दो 1, 2 और 3 से आप कोई result निकाल सकते हो कि क्या मान सकते हैं देखो N2 एवो N1 से बड़ा है N2 एवो N3 से भी बड़ा ठीक है और यहां गर देखे N1 एवो N3 से बड़ा तो स्मीकन 1, 2 और 3 से क्या निश्कर्ष निकाल हो गया 1, 2, 3 से कि जो N2 है वो तो सबसे बड़ा है देखो N2 है वो N1 से भी बड़ा है और N2 है वो N3 से भी बड़ा है यह सबसे बड़ा हो ठीक है अब जो N1 है अब N1 N3 में देखो कौन बड़ा है N1 में और N3 में से N1 क्या है? बड़ा है N1 बड़ा है तो सबसे छोटा क्या हो जाएगा? N3 तो ये इन में relation समझेगी यानि कि माद्यम जो दूसरा है वो क्या है? ज्यादा सगन है और N1 है उससे कम है और N3 सबसे विरल माद्यम है तो उसके बारे में ये कहाँ सकते हैं तो ये अपने पास कि सबसे सगन माद्यम कौन सा है N2 और सबसे विरल माद्यम कौन सा है N3 है इसके बाद आपको question number 2 दे रखा इसमें क्या है? कि प्रकास के किसी रंग कि वायूप में तरंग दैद रहे यानि कि वेवलेंद कितनी है? 6000 अरेडियन और जल में 4500 अरेडियन ठीक है? सोरी अंगास्टरन हो जाती है तो जल में प्रकास की चाल ग्याद करने जल में प्रकास की चाल ग्याद करने है तो अपने पास अपोर्तनां का फूमला पढ़ा था अपने कि नू वन टू बड़ाबर क्या होका है? वी वन अपन में वी टू इस इक्वल टू लेमडा वन अपन में लेमडा टू ये रिलेशन निकाला देखो आपको जो गिवन है दिया होगा क्या है? वेवलेंद दे रहकी है लेमडा वन कितनी है? 6000 ठीक है? ठीक है? और क्या दे रहका आपको? परकास के किसी रंग की वायू में तरंग दे दे रहा है ये दे रहकी है यानि कि फर्स्ट जो मीडियम है वो तो क्या है? एर है और सेक्ड जो मीडियम है वो क्या दे रहका आपको? जल है ये निच्चे जल है ठीक है तो air को मैंने आपको बताया था कि इसको vacuum ही let करते है क्योंकि vacuum का कितना होता है reflective index एक होता है और air का कितना 1.003 होता है तो इसको एक ही लेके चलते हैं ठीक है तो इसको निरवात में लेके चलेंगे जी air में होते हैं देखो निर्वात में है तो V1 पहला दो मीडिय में इसमें V1 वेग, दूसरा है इसमें क्या है? V2 वेग तो V1 बराबर सी ले लेग अपने प्रकास का वेग 3 इंटू 10 की पावर कितना होता? 8 मीटर पर सेकेंड होता ठीक है? अब यह सारी आप यहां रख दो, आपके पास दूसरे मादम में प्रकास की क्या जाएगी? चाल आगा है तो यहां से देखो आप लो V1 अपन में V2 लेमडा 1 अपन में लेमडा 2 V1 की जगा आप सी रख सकते हैं और V2 आपको फाइंड करना लेमडा 1 लेमडा 2 ठीक है? अब V2 की वैल्यू फाइंड करने की सेकंड वीडियम में इसकी चाल क्या है? V2 की वैल्यू निकालो यहां से V2 बराबर क्या हो जाए हो? यह V2 इदर इतला जाए हो? तो C इन्टू या लेमडा 2 अपन में लेमडा 1 इन्टू C यह V2 आज है का लेमडा 2 कितना दे रखा आप? 45 और लेमडा 1 कितना दे रखा? 6 आजाब इसको मीटर में चेंज करतो 10 की पाइर माइनस 10 इन्टू 10 की पाइर माइनस 10 C प्रकाश के वेक की वैल्यू रख दो 10 इन्टू 10 की पावार 8 इससे तो यह कैंसल होजगा इससे यह कैंसल होगा इस पूरे को सॉल करोगे तो किसकी वैल्यू आजाएगी आपके पास? V2 की वैल्यू ठीक है? दूसरे माद्वे में प्रकास की चाल कितनी हो जाएगी? यह V2 इसको सॉल कर लो ठीक है? कैल्कुलेशन कर लोगे आप लो फिर से देख लो क्या ला? प्रकास का जो रंग था प्रकास का कोई भी एक रंग है ठीक है? इसका वायू में वेवलेंथ 6,000 अंगस्टन है ठीक है? और जल में कितना है? कम होकर के 5,500 अंगस्टन हो जाएग ठीक है? अब प्रकास की चाल क्या होगी जल में एर से किसमें आया? जल में आया है ठीक है? तो इसमें वेवलेंथ इसमें वेटू यहाँ वेवलेंथ माझ लो लेमडा बनती यहां कितनी होगी लेमडा तो? ठीक है? तो फोर्मला अपने पास इफ्रेक्टिव इंडेक्स का क्या होता है V1 अपॉन में V2 इगल टू लेम्डा 1 अपॉन में लेम्डा 2 ठीक है तो लेम्डा 1 आपको गिवन है 6000 और लेम्डा 2 4500 V1 वाइउ है तो इसको वैक्यूम ही लेके सलाएं उसमें प्रकास का वे कितना तो यह फोमला आपने उठा के या रखें तो यहां V1 की जगाए C रख देंगे V2 आपको फाइंड करना है V2 निकाल करके बागी की वैल लुकूट कर दो तो आपके पास क्या जाएगा दूसरे माद्दे में प्रकास का वे का इसके बाद कोईशन नमबर तीन दे रखाओ कोईशन नमबर तीन क्या कोईशन नमबर तीन जल तथा कांच के अपूरतना के दियो है जल और कांच के अपूरतना के दियो है गिवन जल का अपूरतना कितना दिया हुआ का रिफ्रेक्टिव इंडेक्स म्यू W माल ने ठीक है? कितना दे रहका है? 4 बटे दे और कांच का म्यू जी कितना दे रहका है? 3 बटे 2 कितना दे रहका है? 3 बटे 2 अब आपको क्या करना? यदि प्रकास की किर्म कांच से जल में परवेश करती है कांच से किसमें जाती है? उपर क्या है? कांच है और नीचे क्या है? जल जो कांच है इसका रिफ्रेक्टिव इंडेक्स कितना है? कांच का तीन बटे दो और इसका कितना है म्यू डवल्यू च्यार बटे तीन यह पाने ही है निटी पाने में दावर ठीक है तो इसके रिफ्रेक्टिव इंडेक्स दे रखे है आपको आपको ग्याद क्या करना है जल का सापेक्ष अपोर्तना ग्याद करना है जल का सापेक्ष अपोर्तना ग्याद करना है यानि के म्यू डवल्यू जी फाइंड करना है ठीक है तो क्या आजाएगा अपने पढ़ागा म्यू डवल्यू अपोर्तना ग्याद करना है ऐसे अपने वो पढ़ागा होमला निरपेक्ष अपोर्तना का μ2 upon में μ1 ठीक है तो इसका यह आज़ाएगा अपने पास values जैसी पुट करोगे μ2W कितना आपके पास 4 बटे 3 ठीक है और यह कितना आपके पास 3 बटे 2 जैसी value रखोगे तो क्या आएगा आपके पास 4 दूनी 8 3 ती यह 9 तो कितना आज़ाएगा? 8 बटे 9 आज़ाएगा μ2W G की बटे ठीक है? यह आपके पास support तना आपके पास इसके बाद next आपको दे रखा है question number 4 किसी माध्यम का निर्वात के suffix अप पुरतना के दे रखा आपको कितना है? μ2 दे रखा आपको 1.33 माध्यम में प्रकाश का वेग ज्याद करो तो माध्यम में प्रकाश का वेग ज्याद करता है ठीक? इसमें क्या आपको? जो फर्स्ट मीडिम है यह तो क्या है? वेक्यूम है और इधर क्या है? दूसरा माध्यम इससे प्रकाश है कि इसमें जा रहे है ठीक है अब ये vacuum है तो इसमें प्रकास का वेग क्या होगा C होगा ठीक है निर्बात में प्रकास का वेग क्या होता है C होता है दूसरे माद्य में प्रकास का वेग कितना वाले अपने V है तो μू ब्राबर अपने जानते हैं C बटा में क्या होता V Mu की value कितने देर की आपको 1.3 ठीक है और C प्रकास का V 10 into 10 की power 8 होता है जानते हो आप V आपको find गिरना है V को इदर ले दो 10 into 10 की power 8 1.33 इसको आप solve कर लो कि तो आपके पास क्या जाएगी दूसरे medium में प्रकास की क्या जाएगी चाल आज़ ठीक है कि इस माद्य में प्रकास की चाल कितने है ये दो medium ठीक है तो ये आज़ाएगी V की बेर तो इस प्रकास से आपको numerical करने है और भी numerical आपको लोग करके देखना ठीक है आपके पास आंकी कोशन में होंगे एक दो numerical और मिल जाएगा आपको वो डिल करके देखना है तो इस प्रकास से अपवर्तन रांग पर कुछ numerical थे जो अपने discuss किये इसके बाद चलते आपने प्रकास के अपवर्तन से समंदित कुछ गटनाओं के बारे में देखना है प्रकास के अपवर्तन से समंदित गटनाए तो प्रकास का अपवर्तन पढ़ चुके हैं अपने क्या होता है कि जब कोई प्रकास के केड़ एक पारदर्शी समागी मादिम से दूसरे पारदर्शी समागी मादिम में जाती है तो वह है अपने पत से क्या हो जाती है विचलित हो जाती है प्रकाश किस गढ़ना क्या गयते है प्रकाश का अपवर्तन गयते है ठीक है तो अपवर्तन से समन्दित कुछ गढ़नाएं पड़ेंगे जो डेली LAI Smooth में अपने देखते हैं ठीक है तो उनके नाम नाम लिख रहा हว one by one उनको discuss करेंगे जैसे नुम्मर एक है ड्रव से बरे जल के तल का उपर उठा हुआ दिखाई डिखाई डिखाई के रूम में आप ये भी देख सकते हो इसी से समझ लेगे अपर लो कि जल में रखी पैंसिल का मुड़ा हुआ दिखाई डिखाई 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 एक दूसरा जो है अब वो कहा है कांच की स्लैब पर पाश्यरविक विस्था पर कांच की स्लैब में पाश्यरविक विस्था ये ठीक नेक्स जो है वो क्या है वायू मंडल से समंदित गड़ना है इसमें नमबर एक जो है वो क्या है तरों का टिम्टि माना नमबर दो जो है वो क्या है सुर्योदे से पूर्व वै सुर्यास्त के बाद सुर्य का दिखाई ने तो ये कुशो प्रकास के पूर्टों से समंदित गड़ना है इनके बारे में चर्चा कर तो समसे पहले क्या है द्रव से बरे हुए जल का तल उपर उठाई देता हूँ द्रव से बरावा जब भी अपने कोई पात्र के अंदर देखते हैं तो अपनों का ऐसे दिखादेता है कि तल कुछ उपर उठाऊ हूँ ठीक है यागर आप उसके अंदर कोई कोई फेंग देते हो तो वो आपको कुछ उपर उठाऊ दिखाई देता है इसका reason क्या है प्रकाश का अपोरत मारलो ये आपके पास पातर है पहली घड़ना को डिस्कस कर रहे हैं ये मारलो को य आपके पास पातर है जो जल से वरा हूँ यहां अपकी क्या है आँख यहां से कोई प्रकाश्य केंड़ आ रही है यहां देखो यहां से जो प्रकाश्य केंड जाएगी वो सगन माद्यम से किस में जाएगी? विरल माद्यम में जाएगी सगन माद्यम से जैसी विरल माद्यम में जाएगी तो वह बिलम से क्या हो जाएगी? दूर अटेगी या जुकेगी? क्या हो जाएगी? दूर अट जाएगी? तो ये विलम से क्या हो जाएगी दूर अट जाएगी इधर से भी ये विलम से क्या हो जाएगी दूर अट जाएगी लेकिन वास्तों में अपने को आती हुई कहां से परतीत होगी इनको पीछे बढ़ाओ ये बढ़ाओ वास्तों में आपको यहां से आती होई प्रतीत होगे तो यह वड़ा जो तल है वो यहां ना दिखाई देता हूँ आपको कहां दिखाई देगा यहां दिखाई ठीक है तो इस प्रकास के अपॉर्टन के कार्ण है अपने को द्रव से बरावा तल क्या दिखाई देता है उपर उठावा दिखाई देता है तो प्रकाश ये केने हैं वेरल मादिम से किस में से लियाती है सड़ी सगन मादिम से किस में से लियाती है वेरल मादिम में जिससे ये अब इलम से क्या आती है दूर अट जाते हैं अब इलम से दूर अटेंगी तो अपने को आते ही कहां से परतित होंगी कि यहां से तो यहां इसका क्या बन जाएगा आवासी परतिविम बन जाएगा आवासी परतिविम बन जाएगा ठीक है इसी प्रकार से यदि आप द्रवस से बरे किसी पानी के पात्र में एक पैंसिल रख दो एक पैंसिल रख देते हो यह रख दो तो यह आपको कुछ मूडी हुई दिखाई देती है इस प्रकास इसका कारण क्या है? कि वैसे ही जैसे प्रकास की किरने हैं वो यहां से जाती है यह ठीक है? और यहां से यह क्या आती है? फैल जाती है और साव वास्ता में आती हुई काहां से प्रतीत होती है यहां से आती हुई प्रतीत है तो यहां से कुछ आती हुई प्रतीत है इसलिए आपको क्या दिखाई देती है? कुछ मुड़ी भी दिखागी दिखते ठीक है तो यह अपना पहला पॉइंट है इसके बास next देखो क्या है कांच की स्लाइब में पाशरविक विस्थाप नमबर 2 कांच की स्लाइब में पाशरविक विस्थाप ये क्या होता है? मानलो आपके पास कोई कांच की स्लैव है ये आपके practical भी है, minor A, physics के अंदर तो इसको ध्यान से समदो हो गया आपको, practical भी है ये मानलो कोई प्रकास चेकर ये कांच है, कांच की स्लैव हो गी है आपके पास ठीक है? ये कोई प्रकास ये केड़े ये बाहर एर है इधर भी एर है तो मालो कोई प्रकास ये केड़े याँ पर आपतित हो रही ठीक एर से कांस में जाएगी तो विरल माद्यम से किस में जा रही है सगन माद्यम है तो ये माल लो जांपर आपके तो ये अभिलम बढ़ा दिया तो अभिलम की और क्या होगी है जुक जाएगी इसको थोड़ा सा एंगल बढ़ा लो आप अभिलम की और क्या हो जाएगी जुक जाएगी तो माल लो ऐसे इतले है इस परकार से ठीक है अब जैसे इस सर्फेस पे आपती तुभी बाहर जाएगी तो बाहर कौन सा मीडियम है विरल है जैसे विरल माद्य में जाएगी जैसे ये विरल माद्य में जाएगी तो विलम से क्या हो जाएगी दूर अट जाएगी इस प्रकास अब विलम से क्या हो जाएगी दूर अट जा को जो आपतित प्रकार शेकिन इसको जाना कैसे चीए था ऐसे चीए था और यह गई कैसे यहां से गई तो ये जो difference है ये ही एप पाशरविक विस्ताफ है ठीक है या आप इसको ना मान करके ऐसे समझ लो इसको इस प्रकार शेकिन को यहां से आपटित करवाई थी अपन ठीक है तो बाहर कहां से निकलिजे यहां से shift हो तो इसको आप लो इस प्रकार से समझ लो यह पाशरविक विस्ताफन निगेश्ट है ठीक है आप इस कहां होई इस बिंदू पर आप तो और यहां से निकलना कहां से चीए था यहां से इसको निकली कहां से यहां से तो यही क्या है पाशरविक विस्थापन D distance की ठीक है पहले air से कांज में गई तो अब लम की और जुग गई और कांज से air में गई तो अब लम से क्या होगी है दूर अट ठीक है तो जो प्रकास येकिन है पहले यहां थी यहां से कांज शिफ्ट होगी है यहां होगी जैसे निर्गत प्रकास येकिन होगी यहां से निर्गत होगी तो यहां शिफ्ट होगी ठीक है तो यह क्या होगा यहां से यहां तक इसका क्या होगया विस्थापन होगया इसी को क्या बोलते है आपने पाशरविक विस्थापन होगते ये क्या होता है पाशरवी क्विस्तापन होता है ठीक इसके बाद लेक्स पर जलते हैं वायू मंदल से समंदित कुछ गड़नाएं हैं सबसे पहली है कि तारे क्यों टिम डिमात हैं देखो जो आकाश में तारे होते हैं वो विविन परतों से होकर के उनका प्रकास अपनी आंकों तक पहुंचता है विभिन परते होती है आकास में वायू मंडल में तो विभिन परतों से होता है प्रकास अपनी आंकों में पहुंचता है तो विभिन परतों से जैसे ही वो पहुंचता है तो अपने जो आंक में रेटीना पर उनका प्रतिवीम बनता है वो क्या होता है विस्थापित होता रहता है ठीक है देखो वेन परतों से गुजरेगे तो उनकी स्थिती क्या हो जाएगी विस्थापित होगी तारों की जिससे रेटीना पर जो बनने वड़ा प्रतिविम भी क्या होगा विस्थापित होता रहेगा यानि कि बार-बार क्या ह ुझ A अपने एक कंगा ले लिए यह कंगा है मांगी यह यह इविदै पर्ते होगी जैसे एसे एसे अदेयागी। तो आपको यह क्या दिखाई देगा? टिमिटी मात्ता हो दिखाई देगा, ठीक है? तो यह optical source आपको टिमिटी मात्ता हो दिखाई देगा, ठीक है? क्योंकि रेटीना पर इनकी प्रतविम की जो स्थिती है, वो क्या होती रहती है, इस समय के साथ चेंज होती रहती है, ठीक है इस कारण ये तारे हैं वो क्या दिखाई देते हैं टिमिटिमाते होगी दिखाई देते हैं और ग्रह है वो नहीं टिमिटिमाते ग्रह क्यों ही टिमिटिमाते तो ग्रह जो है उनका खुद का प्रकाश नहीं होता ठीक है खुद का प्रकास नहीं होता इस कारण उनका रेटीना पर एक स्थाई प्रत्विम बनता है कै रेटीना पर एक स्थाई प्रत्विम बनता है इस कारण जो ग्रह है वो टिमिट माते नहीं और तारे ऐस थाई प्रत्विम के कारण क्या होते है टिमिट माते रहे इसके बाद सुर्योदय से पूर ठीक है? जब सुर्या का उध्य होता है उससे पहले और सुर्यास्त के बाद यानि कि सुर्या जब अस्त हो गया उसके बाद अपने को सुर्या उगा हुआ दिखाई देता है यानि कि सुर्या कुछ दिखाई देता रहता ऐसा क्यों होता है ये भी प्रकाश के अपोर्तन गेगान होता है देखो कैसे ये मालो आर्थ है ये प्रिथ्विये ये भी बिन परते हैं इसके देखो जो आर्थ होती है जैसे ही आर्थ के अपने प्रस्ट की और बढ़ेंगे जैसे ही अर्थ के प्रस्ट की और बढ़ेंगे तो गनत्तव बढ़ेगा क्या होगा? गनत्तव बढ़ेगा और जैसे ही अपने उपर जाएंगे तो गनत्तव क्या होगा? कम होगा ठेक है? तो गनत्तव क्या होगा? कम होगा अब मैंने आपको बताया था, जहाँ density जादा होती है, वहाँ का माद्यम क्या होता है? सगन होता है और जहाँ density, यानि के गनताओं कम होता है, वहाँ का माद्यम क्या होता है? विरल होता है ठीक है जब परत्वी के जो पास का जो एरिया होता है यहां दूल के करण बगएरा बहुत सी चीज़े रहती है ठीक है बहुत सी गैसे रहती है तो यहां का जो माद्यम है वो क्या रहता है गनताओं क्या रहता है इनका सगन होता है सगन है तो सुरी गनत्यों क्या रहेगा ज्यादा रहता है तो माद्यम क्या होगा यह सगन होगा और जैसे अपने उपर उपर जाते रहेंगे तो गनत्यों क्या होता जाता है देरे देरे कम होता जाता है जिससे माद्यम क्या होगा विर्ण हो जाएगा अब मालनो ये इसका चैतिज है ठीक है ये प्रतुईगा चैतिज है और मालनो ये सूर्या यहां होगा सूर्या अस्थ हो गया सूर्या क्या हो गया अस्थ हो गया अब प्रकाश्य किने यहां से क्या होगी यहां पर आए यहां से प्रकाश्य किने यहां है अब प्रकाश्य किन कौन से माद़े में आ रही है सगन माद़े में आ रही है ठीक है तो अब इलम की और क्या आ जाती है ये अब इलम की और जुक जाती है और जैसी अब इलम की और जुकेंगी तो यहां जो अब्जरवर है उसको कहां से आती हुई प्रतीत होंगी डैस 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 यहां से तो इसका जो आब आसी प्रतिविंव है वो यहां बड़ेगा इसका सूर्य अस यह सूर्य उद्या से पहले अपनेगो सूर्य दिकाए देदे आ Rate जैसे सूर्या स्थ हो गया सूर्या अस हो गया, तो सूर्या 36 से नीचे चला गया, ठीक है, इससे अब जो प्रकाश ये किरिने आएंगी observer के पास, वो विरल से किस में आएगी, सगन मादे में, विरल से जैसी सगन मादे में आएगी तो वो अभिलम की और क्या हो जाएगी, जुक जाएगी, जैसी बेंड होगी, तो observer को कांसे आती प्रतित होगी, यहां से डाई जाएगी, तो यहां इसका प्रतिविम क्या बन जाएगा, अबासी प्रतिविम बन जाएगा, इस कार्ण अपने को सुरोधय से पुरू और स्यास के बाद सूर्या उगा हुआ दिखा गी, ठीक है, तो यह प्रकाश स समंदित कुछ क्या थी, गट ना आएगे, नेक्स्ट टोपिक अपने प्रकाश का पुरू आंतरिक प्रावर्तन पढ़ेंगे, ठेंकु